आज आएए हम स्वर्ये परिवार और AI का यूग उपदेश शिर्षक के साथ परमेश्वर की वचन का अध्यन करें हम परमेश्वर की प्रतिग्या से संबंदित स्वर्य परिवार है हमारे अंदर परमेश्वर का मास और लहू है बाइबल में हम उस द्रिश्य को देख सकते हैं जहां पवित्रात्मा स्वयम घवाई देता है कि हम परमेश्वर की संतान हैं इसलिए हमें सूसमाचार के मार्ग पर चलना चाहिए जिससे कोई अकेलापन महसूस न करे आये हम दूसरों को प्रोचसाहित करे और एक दूसरे के साथ एक जुठो ता कि हम सभी बिना ठके सूर्ग की और चल सके क्या वास्तों में सूर्ग में हम एक परिवार हैं आईये पहले इस मामले को देखे बविश्य का यूग कृतिम बद्धी का यूग है तब यह यूग बाईबल में कैसे संबन्दित है कि आईए हम इस मामले को भी एक साथ देखें. आईए हम इबरानियो अध्याय आठ आयत पांच की शिक्षाओं को देखें. वे स्वर्ग में की वस्तूओं के प्रतिरूप और प्रतिभिंब की सेवा करते हैं. जब हम इबरानियो अध्याय आठ आयत एक से पढ़ते हैं, तो हम की, लगवक 3500 साल पहले जंगल में मुसा ने स्वर्ग पवित्रस्तान के प्रतिरूप के रूप में प्रित्वी पर पवित्रस्तान बनाया था. इसलिए इबरानियो अध्याय आठ वचन पांच में लिखा हैं, तुम स्वर्ग में की वस्तूओं के प्रतिरूप और प्रतिभिंब की सेवा करते हो. यह पवित्रस्तान ही प्रतिरूप और चाया का एकमात्र उधारन नहीं है. यदि हम अन्य बहुतिक प्रणालियों को देखें, तो और भी उधारन हैं. उनमें से आएए हम स्वर्ग परिवार को देखें. आएए हम सांचारिक परिवार के माद्यम से स्वर्ग परिवार का अध्यन करें. और एक बार फिर पुष्टी करें कि हम स्वर्ग परिवार हैं. किसी को अकेला पन महसूस ना हो, इसके लिए हमें एक दूसरे की देखबाल करनी चाहिए और अनंत स्वर्ग के राज्जी के ओर एक साथ चलना चाहिए चुकि सांसारिक वस्तुए स्वर्गे वस्तुओं का पृतिरूप है इसलिए यदि कोई चीत स्वर्ग में है तो वो पृत्वी पर भी मौझूद होगी फिर क्या होगा यदि पृत्वी पर कुछ मौझूद है इसका मतले में कि ये स्वर्ग में भी मौझूद है है ना आज इस उपदेश के द्वारा आएए हम परिवार प्रणाली को देखे सांसारिक परिवारिक वेवस्था में पिता, माता और उनके बेटे और बेटिया होते हैं चुकि इस पृत्वी पर एक पारिवारिक प्रणाली है इसलिए स्वर्ग में भी ऐसा ही होगा आए हम इबरानियो द्याए 12 वचन 9 की शिक्षाओं पर एक नज़र डाले फिर जबकि हमारे शारिरिक पिता भी हमारी ताडना किया करते थे और हमने उनका आदर किया तो क्या आत्माओं के पिता के और भी अधीम नर है जिससे हम जीवित रहे इस प्रित्वी पर आमत और पर कौन सा सदस्य परिवार का प्रतिनी दित्व करता है बाइबल में उन्हें शारिरिक पिता की रुप में लिखा गया है फिर जबकि हमारे शारिरिक पिता भी हमारी ताडना किया करते थे और हमने उनका आदर किया तो हमें किसके अधीन रहना चाहिए? क्या आत्माओं के पिता के और भी अधीन न रहें जिससे हम जीवित रहें? बाइबल हमें सिखाती है कि स्वर्ग में हमारी आत्माओं के पिता भी है और येशु ने हमें सिखाया है कि आत्माओं के पिता हमारे परमेश्वर है आये हम मतिय द्याई 6 आयत 8 पर जाए इसलिए उनके समान न बनो क्योंकि कौन जानता है तुमारा पिता तुमारे मांगने से पहले ही जानता है कि तुमारी क्या-क्या अवशक्ताय है अता तुम इस रिती से प्रात्ना किया करो हमें किस से प्रात्ना करने चाहिए हे हमारे पिता तुजो स्वर्ग में है जैसे हमारे शारिरिक पिता इस प्रित्वी पर मौझूद है वैसे ही बाइबल हमें सिखाती है कि परमेश्वर हमारे आत्मिक पिता भी स्वर्ग में मौझूद है पिता शब्द या उपादी का उप्योग परिवार प्रणाली में किया जाता है ना कि कारिस्तल या सेना में बाइबल हमें समझाती है कि यह केवल एक अनुमान नहीं है बल्कि यह वास्तों में सत्य है आएए हम परमेश्वर की वचलों को और अधिक विस्तार से देखे आएए हम दूसरा कुरूंतिय अध्याएच्छे पर जाए अध्याएच्छे आयत सत्रा कहता है इसलिए प्रभू कहता है उनके बीच से निकलो और अलग रहो और अशुद्वस्तु को मत चुओ तो मैं तुम्हे ग्रहन करूंगा और मैं परमेश्वर क्या होंगे तुम्हारा पिता होंगा और तुम मेरे बेटे और बेटिया होंगे अर्धात परमेश्वर की संतान ये सर्वशक्तिमान प्रभू परमेश्वर का वचन है परमेश्वर हमारे पिता है और ऐसी संतान है जो उन्हें पिता की उपादी से बुलाती है तब ये संतान कौन है? पाइबल हमें सिखाती है कि हम जो परमेश्वर पर विश्वास करते है परमेश्वर की संतान है. तब सबसे महत पूर्ण हमारे पास कौन होनी चाहिए? सांसारिक व्यवस्था के अनुसार परिवार में हमेशा माता होती है. तब स्वर्गे परिवार में भी किसका अस्तित्व होना चाहिए? माता की बिना स्वर्गे परिवार स्वर्ग में मौजूद नहीं हो सकता. सभी लोगों, आप चंदर नव वर्ष पर कहां जाते हैं? कुछ लोग यात्रा पर जा सकते हैं, लेकिन अधिकांच लोग अपने ग्रह नगर जाते हैं. यदि आप अपने ग्रह नगर जाते हैं, लेकिन आपके माता-पिता वहां नहीं है, तो आपको कैसा लगेगा? क्या आप वहां जाना चाहेंगे? वह ग्रह नगर जैसा मैसूस नहीं होगा, आपके माता-पिता वहां होने चाहिए. जैसा कि लिखा है, संसारिक प्रणाली स्वर्य प्रणाली का प्रतिरूप है तब यदि संसारिक परिवार में माता है तो आत्मिक दुनिया में भी स्वर्य माता होनी चाहिए संसार के चर्च केवल अपने होटों से ही परमेशुर को पिता कहते है हाला कि परमेश्र हमारे सच्चे पिता और माता है जो हमारे साथ अपना मास और लहू साजा करते है हमारे भाई भेन भी एक ही मास और लहू को साजा करते है हम एक स्वर्गे परिवार है आईए हम गलातियो द्याइच चार के द्वारा पुष्टी करें कि जैसे प्रित्री पर माता है, वैसे ही स्वर्ग में भी माता है। अधिया 4 आयत 26 में यह कहता है, पर उपर की यरुशलिम सोतंत रहें और वह हमारी माता है। यहां उपर का अर्थ स्वर्ग है, है ना। इस तरह Bible's First रूप से सारी मानव जाती को स्वर्ग माता के बारे में सिखाती है। हम समझ सकते हैं कि सांसारिक परिवार प्रणाली स्वर्ग परिवार प्रणाली का एक सच्चा प्रतिरूप है। जो लोग इस बात पर जोड देते हैं कि कोई स्वर्ग माता नहीं है, वे स्वर के राज में प्रवेश नहीं कर सकते। ऐसा इसलिए है क्योंकि परमेश्वर ने उत्पत्ती से प्रकाशित वाक्य तक पिता परमेश्वर और माता परमेश्वर के अस्तित्व को व्यक्त करने के लिए पहले से ही बहुँ अचन शब्द एलोहिम का उपयोग किया है। पिता परमेश्वर अकेले सूसमाचार का कारे नहीं करते। पिता परमेश्वर और माता परमेश्वर हमेशा एक साथ हमारी अगवाई करते हैं तकी हमारा चर्च दुनिया को बज़ा सके। उन्होंने सभी जातियों में सुसमाचार के कारे को पूरा करने के लिए सियोन को स्तापित किया है। तब क्या परमेश्व ने वास्तों में Church of God के भाईयों और भैनों को अपने बेटे और बेटिया कहा है? हाँ, उन्होंने ऐसा कहा है हमें स्वर्ग के मार्ग में एक सदस्य को भी अकिलापन मैसूस होने नहीं देना चाहिए इसके बजाए आईए हम सभी एक दूसरे की चिंता करे और ठके हुऊ को शक्ति दे जो हमें शक्ति देता है वह भोतिक पदार्त या भोतिक वातावरन नहीं है हमें परमेश्वर के वचन को गरहन करना चाहिए और परमेश्वर के वचन के द्वारा मजबूत होना चाहिए स्वर्ग परिवार के सदस्यों का मिशन क्या है स्वर्गे परिवार को पिता और माता का कार्य करना चाहिए पिता और माता कौन सा कार्य करते है वे पूरे संसार को बचाने के लिए और हमारे खोईवे भाईयों और बेनों को या तकी सबसे छोटी संतान को अनंत स्वर्ग में ले जाने के लिए इस प्रित्वी पर आये हैं, है ना? क्योंकि मनुश्य का पुत्र खोए हुऊ को डूढने और उनका उद्धार करने आया है क्या परमेशों ने लुका दिया है 19 में ये नहीं कहा? हमारा कार्य पिता और माता के कार्य से अलग नहीं होना चाहिए जिस मार्क पर पिता और माता चले उसी मार्क पर हमें जाना चाहिए और जिस मार्क पर पिता और माता ने हमें उदारन के रूप में दिखाया उसी मार्क पर हमें चलना चाहिए, है ना? बाइबल हमें स्वर्य परिवार क्यों कहती है? यदि सांसारिक परिवार प्रणाली में पिता, माता और संतान लहू से संबंदित होते हैं तो हमारे स्वर्गे परिवार में कैसा होना चाहिए? यह एक जैसा होना चाहिए, ऐसा इसलिए है क्योंकि यह एक प्रतिरूप है पृत्वी की परिवार प्रणाली स्वर्गे परिवार की जो वास्तविक्ता है नकल है तब क्या स्वर्गे परिवार को भी आत्मिक लहू के द्वारा नहीं जुड़ा होना चाहिए हमें पता होना चाहिए कि हमारे पिता का लहू कौन सा है और हमारी माता का लहू कौन सा है आप यह कहते हुए हस सकते हैं क्या आत्माओं के रक्त प्रकार होते हैं लेकिन यह बाइबल में लिखा है आए हम इस मामले को देखे आयम मतिय अध्याय 26 आयत 17 पर जाए अकमिरी रोटी के पर्व के पहले दिन चले येशु के पास आकर पूछने लगे तू कहा चाता है कि हम तेरे लिए फसर खाने की तयारी करे उसने कहा नगर में अबुक व्यक्ति के पास जाकर उससे कहो गुरु कहता है कि मेरा समय निकट है मैं अपने चेलो के साथ तेरे यहाँ पर्व मनाऊंगा अता चेलो ने येशु की आज्या मानी और फसर तयार किया इस फसर के ध्वारा परमेश्व ने किस प्रकार का पर्व मनाया आये हम आयत 26 पर जाए जब वे खा रहे थे तो येशु ने रोटी ली और आशिश मांग कर तोड़ी और चेलो को दे कर कहा लोग खाओ यह यह क्या है मेरी दे है उन्होंने हमें सिखाया कि फसर की रोटी उनकी दे है उन्होंने फसर की रोटी की तुलना मसी की पवित्र दे से की आए हम आयत 27 पर जाए फिर उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया और उन्हें देकर कहा तुम सब इसमें से पीओ उस कटोरे में क्या था? उन्होंने फसक के दाकमदू का कटोरा लेकर उन्हें यह कहते हुए दिया तुम सब इसमें से पीओ चोकि यह वाचा का, यह किसका लहू है? मेरा वा लहू है, जो बहुतों के लिए पापों की शमा के निमित बहाया जाता है तब हमारे स्वर्य पिता का लहू क्या है? स्पष्ट रूप से यह फसर का लहू है फिर नई वाच्चा फसर में भाग लेने वालों के लिए फसर के दिन का क्या महत्व है? यह वा दिन है जब परमेश्वर सारी मानव जाती को अपना भव मुल्य, मास और लहू देते है दूसरे शब्दों में फसर वा दिन है जब हम परमेश्वर की संतान बनते है लेकिन आज संसार के चर्च फसर नहीं मनाते है इसमें कुछ भी अजीब नहीं है ऐसा इसलिए है क्योंकि स्वर्गय पिता का पवित्र मास और फसर का लहू केवल परमेश्वर की संतानों को दिया जाता है वे लोग जिनके पास फसर के द्वारा मसी का बहुमोल ये लहू है क्या वे परमेश्वर के पुत्रों और पुत्रिया नहीं? परमेश्वर ने इन सभी बातों को बाइबल में दर्ज किया है क्या ये नहीं लिखा है कि जिनके पास परमेश्वर का मास और लहू है केवल उनके पास ही अनंत जीवन है आये हम योहनना अध्याच्छे पर जाए इस वर्ष आये हम परमेश्वर की संतानों के रूप में गर्व करे और आएए हम सारी मानव जाती को बचाने की पूरी कोशिश करें आएए हम आयत 53 देखें येशु ने उनसे कहा मैं तुम से सच-सच कहता हूँ कि जब तक तुम मनुष्य के पुत्र का मास न खाओ और उसका लहु न पियो तुम में क्या नहीं? तुम में जीवन नहीं भले ही लोग चर्च में सौबार जाए यदि वे येशु का मास नहीं खाते या उनका लहु नहीं पीते उनका विश्वास मर चुका है है न? वे अनन्जीवन कभी प्राप्त नहीं करेंगे आए हम आयत 54 के साथ जारी रखे जो मेरा मास खाता और मेरा लहु पीता है जो येशु का मास खाता और उनका लहु पीता है उसके पास क्या है? अनन्जीवन उसी का है और मैं उसे अन्तिम दिन फिर जिला उठाओंगा क्योंकि मेरा मास वास्तों में खाने की वस्तू है और मेरा लहू वास्तों में पीने की वस्तू है जो मेरा मास खाता और मेरा लहू पीता है वा मुझ में स्तिर बना रहता है और मैं उसमें जैसा जीवते पिता ने मुझे बेजा और मैं पिता के कारण जीवित हूँ वैसा ही वो भी जो मुझे खाएगा मेरे कारण जीवित रहेगा परिवार का संबंद लहू से होता है इसका मतलब है कि जो लोग फसक के सत्य में है वे परमेश्वर को पिता और माता बुलाने के योग्ये है ऐसा इसलिए है क्योंकि वे लोग स्वर्ये परिवार है तब हम स्वर्ये परिवार को मैं केवल वही करूँगा जो मुझे पसंद है, हम इसे याकूब और एसाओ की कहानी के माध्यम से देख सकते हैं, याकूब ने हमेशा अपनी माता की मदद की, इसलिए वह आशिश प्राप्त कर सका, एसाओ को केवल उस चीज में दिल्चस्पी थी, जिसमें उसे आनन्द आत जैसे की शिकार करना और बाहर समय बिताना, एसाओ को अपनी पिता और माता के कारियों में कोई दिल्चस्पी नहीं थी, सबी लोगों क्या हमें एसाओ की तरह बनना चाहिए, क्या हमें याकूब की तरह नहीं बनना चाहिए, भले ही याकूब एक पुरुष था, लेकिन उ उसने स्वादिश्ट मसूर की डाल बनाना सीखा, बाहर शिकार करने के बाद ऐसा भूका था, वह जब घर लोटा, तो उसका छोटा भाई मसूर की डाल बना रहा था, उसने याकुब से एक कटोरी डाल मांगी, याकुब ने कहा, मैं तुम्हें मुफ्त में डाल नहीं दे सकत क्या तुम मुझे अपना पहलोटे का अधिकार दे सकते हो, यदि तुम मुझे पहलोटे का अधिकार दो, तो मैं तुम्हें दस कोटोरी डाल भी दे सकता हूँ, उसे ये बुद्धी अपनी माता की मदद करने से मिली, इस बुद्धी के द्वारा क्या उसे पहलोटे का इस अधियम से सीयोन की सभी संतानों को सवर्गे पिता और सवर्गे माता के कारे में भाग लेना चाहिए। लूकाधिया में 19 वचन 10 में हम देख सकते हैं कि पिता और माता ने क्या किया। और उन्हें स्वर के राज में ले जाना है, हमें इस कारे में भाग लेने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। स्वर्गे माता ने कहा, चुकि हम स्वर्गे परिवार हैं, तो मुझे आशा है कि आप एक दूसरे की अच्छी देखबाल करेंगे, ताकि कोई भी अकेलापन महसूस न करें, आये हम उनकी इच्छा का पालन करें और अपने भाईयों और बेनों की देखबाल करें, ताकि एक भी सदस्य शैतान के प्रलोबन में न पड़े, आये हम ऐसे भाई भेन बने, जो स्वर्गी और देखते हुए, धन्य जीवन जीने में एक दूसरे की मदद कर सकते हैं, हमें एक भी आत्मा को पीछे छोड़े बीना उदार का कारिय करना चाहिए, तब शिर्षक में AI का यूग का क्या मतलब है? अब Artificial Intelligence का यूग है, चुकि इन दिनों सभी कारखानों में कृत्म बुद्धी वाले रोबोट का उप्योग किया जाता है, इसलिए कारखानों में कम लोग काम करते हैं, यहां तक की कृतिम बुद्धी के उप्योग के माध्यम से कारोख को भी बनाया जाता है, सभी सम्नुक्रम रोबोटिक हातों से संचालित होता है, वो समय आएगा जब लोगों की अवशक्ता नहीं होगी, जैसा कि आप जानते हैं, ली से डोल नाम के एक कोरियाई, गो खिलाडी और अलफागो नामक कृतिम बुद्धी वाले कम्प्यूटर ने गो गेम खिला, यह दुनिया भर में एक प्रचलित विशे बन गया है, यह मानो बुद्धी से परे है, AI वाला कम्प्यूटर एक सेकेंड में सेकडो हजारों चीजों के बारे में सोच सकता है, जबकि मनुश्य प्रति सेकेंड केवल सो चीजों के बारे में सोच सकता है, इसलिए मनुष्य कृतिम बुद्धी के साथ नहीं रह सकते इस बारे में सोचकर मैं पिता और माता का बहुत आभारी था यदि कृतिम बुद्धी मता यहां उब्देश दे यदि वो हमारी जगर ले लेता है तो क्या कुछ बचेगा जिसमें हम भाग ले सकते है वो बिना सोई 24 घंटे भी प्रचार कर सकता है दूसरी और हमें सोना, खाना और आराम करना पड़ता है जब हम इन बातों के बारे में सोचते है तो इस युग में हमें दिया गया समय कितना धन्य है पविश्य में लोग युद्धों के लड़ने के लिए बंदूकों का उप्योग नहीं करेंगे वो समय आएगा जब रोबोट एक दूसरे के खिलाफ लड़ेंगे सभी लोगों आप घर पर खाना बनाते हैं, है न? जब आप खाना बना सकते हैं, तो कृपया अपने परिवार के लिए अच्छा खाना बनाने की पूरी कोशिश करें अब यदि आप AI खरीदते हैं और उसमें खाने की एक रेसिपी डालते हैं तो यह हर स्वादिश भोजन जैसे चीनी भोजन, कुर्याई भोजन और अमेरिकी भोजन बना सकता है इसके अलावा Artificial Intelligence खुद को सिखा सकती है और यहां तक की fusion वियंजन भी बना सकती है दूसरे शब्दों में मनुष्य जो कुछ भी करता है वह मशीनों द्वारा किया जा सकता है यदि कृतिम भुद्धी मता एक उपदेश देती तो वह आयतों को मुझसे बहतर खोच पाती यदि वह केवल उत्पत्ती एक में जाता है तो वह पहले ही आयत 26 पर जाकर इसे पढ़ भी सकता है यदि आप सभी भाशाओं को कृतिम बुद्धी नेटवर्क में डालते हैं तो यह कोरियाई, अंग्रेजी, फ्रेंच और स्पैनिश में उपदेश देगा हम यह नहीं कर सकते, लेकिन आर्टिफिशल इंटिलिजेंस इसे कर सकती है सभी लोगों यह भविश्य में सच होगा इसलिए जब परमेश्वर हमें पुई प्रिथ्वी पर सुसमाचार का प्रचार करने की आग्या देते हैं तब यदि हम आलसी हैं या सुसमाचार में भाग लेने में असफल होते हैं तो हमें दूसरा आउसर नहीं दिया जाएगा यह एक बेदु की विज्ञान कथा की तरह लग सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है बड़े उत्पादन वाले अधिकांच कार खानों को कृतिम बुद्धी द्वारा प्रतिस्तापित किया जा रहा है क्या भविश में कार को ड्राइवर की अवशक्ता होगी कार में सवार लोक सो रहे होंगे और कार अपने हाप चलाई जाएगी और उसे खत्रे का आभाज भी होगा इसलिए इसका दुरगटना दर मानव चालोकों की तुल्ला में बहुत कम होगा सुअचालिट ड्राइविंग प्रनाली के माध्यम से यदि आप इसे बताए कि कहा जाना है तो यह आपको सटी घंतव्य तक ले जाएगा भविश्य में मनुश्यों की और अवशक्ता नहीं होगी इस बारे में सोचकर मैं वास्तों में पिता और माता का आभारी था जिनोंने मुझे सुसमाचार का प्रचार करने और उपदेश देने की अनुमती दी परमेशों ने हमें इस सत्य में बुलाया है और इस युक के आने से पहले हमें इस पद में रहने दिया है उन्होंने हमें सुसमाचार प्रचार करने का आउसर दिया है इस वर्ष से सैमसेंग मोबाइल फोन लगभग सभी भाशाओं का अनुवात कर सकता है यदि हम कोरियाई में कुछ कहते है तो दूसरे उसे अंग्रेजी या फ्रेंच में या किसी भी भाशा में सुन सकते है मेडिया ने बताया कि इसका अनुवाद धर लगबग 90 प्रतिशत 60 है इसलिए जबकि हम कुछ कर सकते हैं तो आईए हम उसे अभी करें परमेश्वर 2000 साल पहले इस तरह का वातावरन बना सकते थे लेकिन उन्होंने हमें इस युग में परमेश्वर का कारी करने का अवसर देने के लिए ऐसी तक्निकों के विकास में देरी की है हाला कि बहुत से लोग इस अवसर को खो रहे हैं यदि यह युग अगले पांच या दस वर्षों तक जारी रहता है तो हम नहीं जानते की भविश में क्या होगा अब तेजी से कारी करने का युग है इसलिए लोग मोटर साइकल से सामान पहुचाते है हाला कि भविश में ड्रोन सब कुछ घर घर पहुचाएंगे सभी लोगों जब तक हम कर सकते हैं आईए हम अपना सर्वश्रेष्ट करें जब तक आप कर सकते हैं भोजन पकाए अल्फा गो जैसे AI के साथ अब आपको शेफ की अवशक्ता नहीं है यदि आप यूरोपिय शेली या तक्षिन अमेरिकी शेली का भोजन खाना चाते हैं तो यह आपको वह सब कुछ देगा जो आप चाते हैं क्या यह आश्रजनक नहीं है जब मैंने सुना कि AI का यूग आ रहा है तो मैंने परमेश्वर को धन्यवा दिया लेकिन साथ ही इसने मुझे डराया दिया मैंने सोचा ऐसा यूग पहले से ही आ गया है यह 2000 साल पहले हो सकता था लेकिन परमेश्वर ने हमें आशिशित होने का यह अवसर देने के लिए इसमें देरी की येश्वर ने लूका बारा में कहा तुम धर्ती और आकाश के रूप रंग में भेद कर सकते हो पर तो इस यूग के विशे में क्यों भेद करना नहीं जानते हैं न ये यूग ऐसा बन गया है सबी लोगों आएए हम सब इस वर्ष जाग उठे जब हम काम कर सकते हैं और सुसमाचार का प्रचार कर सकते हैं यदि AI हमारी जगा लेता तो वो हम से अधिक सटिक रूप से बाइबल सिखा सकता इसकी शिक्षन शमता मनुश्यों से बहतर होगी एक बाइबल की आयतों को उसमें ढालते हैं तो यह खोजेगा और ठीक ठीक पता लगाएगा कि वह कहां है हर चीज का एक समय होता है जब हम कर सकते हैं तो हमें सब कुछ करना चाहिए जब भी हम कर सकते हमें आशिशों को इकटा करना चाहिए हमने जो किया है उसके अनुसार परमिश्रम में बदला देंगे यदि लोग AI को ब्रशादसनिक कार्य करने के लिए कहें तो यह सही होगा यह कहने के अवशक्ता नहीं होगी कि क्या आप बहतर नहीं कर सकते यदि आप अपना काम AI में एक बार इंपुट करते हैं तो यह सब कुछ संभाल लेगा जब आप कहते हैं इस कार्य को कुछ घंटों के अंदर पूरा करो तो यह बहुत जल्दी समाप्त हो जाएगा जिस कार्य को करने में मनुश्यों को 10 या 20 घंटे लगते हैं उस कार्य को AI स्रिफ एक या 2 घंटे में कर देगा अप से सेकेर्टरी की कोई अवशक्ता नहीं होगी क्या यह सही नहीं है यदि हम AI का उप्योग करते हैं तो हमें अनुवाद करने वालों की अवशक्ता नहीं होगी यदि लोग AI को किसी चीज का अंगरेजी में अनुवाद करने के लिए कहते हैं तो यह उसका सटीक अनुवाद कर सकता है यह हमारे स्वास्त का भी खयाल रखता है यह हमारे स्वात को भी जानता है ठीक समय पर यह आपके लिए एक कप कॉफी बनाता है ऐसा अद्भूत कारिय करने वाला AI होगा हम Artificial Intelligence की युग में जी रहे हैं सभी लोगों मैं आपको ये केवल मनोरंजन के लिए नहीं कह रहा हूँ लेकिन भविष्य एक ऐसा यूग होगा परमेश्यों ने हमें सुसमाचार का कारिय करने का आउसर दिया है पिता और माता कहते हैं इस सुसमाचार का प्रचार सामरिया में और पृत्वी की छोड़त करो जबकि काम करने के लिए अभी भी समय और स्तान है आये हम यतन से सुसमाचार का प्रचार करें और कई फल उत्पन करें यह आशा करते हुए कि इस वर्ष हम सुर्गय पिता और माता को बहुत खुशी देंगे मैं उस उब्देश को समाप्त करना चाहूँगा आपका बहुत बहुत धन्यवाद